हलो दोस्तों विल्कम टू माई चैनल तो आज हम बनाने वाले हैं खस्ता कचोड़ी गेहों के आटे की और मुंफली की चटनी तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं तो सबसे पहले हम लेंगे आटा और इसमें हम अजवाइन क्रस्ट करके डाल देंगे जिससे कि इसका फ्लेवर और अच्छा आएगा अब इसमें हम नमक डाल देंगे फिर इसमें हमारा ओयल जाएगा अब इसको हम अच्छी तरह से मसल के सभी चीजों को मिला लेंगे आटे में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे तब तक मसलना है इसको जब तक आटे की लोई ना बनने लगे लड़ू की तरह देखिए बन रहा है अब मारा आटा बिल्कुल पूरी तरह से तयार है अब इसको हम पानी डाल करके गूथ लेते हैं कि थोड़ा थोड़ा पानी हमें डालना है ताकि यह गीला ना हो जाए इसका बिल्कुल नार्मल सा डो तयार करना है ना ज्यादा गीला और ना ज्यादा टाइट तो देखिए मारा आठा पूरी तरह से बूत गया है अब इसको हम पांस मिनट के लिए रख देते हैं कि अब सबसे पहले अब हम चटनी बनाने के तयारी करते हैं तो यहां पर हम कडाई को चड़ा दिये हैं और इसमें थोड़ी मुंफली डाल की भून लेते हैं अच्छी तरह से तक जो मुंफली का कच्चापन है वो निकल जाए तेहां पर मारी मुंफली जो है अच्छी तरह से भून गई है इसको हम निकाल लेते हैं और आलू को हम अच्छी तरह से मसल लेते हैं तेहां पर हमने सभी आलियों को अच्छी तरह से मसल लिया है और फिर हम कड़ाई को चड़ा देंगे गैस पे और इसमें हम दालेंगे सर्सो का तेल तेल हमारा गर्म हो गया है अब इसमें हम एक चम्मच जीरा एट करेंगे जीरा जब हमारा हलका हलका ब्राउन हो जाएगा तो इसमें हम म्यूल कर दो तरा विजल जाएगा इसमें मांग phosphate पका लेंगे इसमें हम साले करेंगे तो सबसे पहले हम हल्दी बावडर दालेंगे थोड़ा सब छिखिस में हम घर मसाला हैट करेंगे जीर्य कंथा अब हमारा नमक जाएगा स्वाद मॉसार अब इन सभी चीजों को हम मिक्स करेंगे थोड़ा लाल मिट्ची पाउडर आम चूर का पाउडर भी थोड़ा आइट कर देंगे चटपटा होने के लिए फिर इन सभी चीजों को हम लगबाग मीडियम फ्लेम पे 5 मिट तक पकाएंगे इसको बार बार हम चलाते रहेंगे ताकि नीचे जल ना जाए अब देखिए आलू जो है हमारे दो तीन मेट तक भून चुके हैं इसमें हम अब धनिया का पत्ता आइट कर देंगे इनको भी हम अच्छी तरह से चला लेंगे मिक्स कर लेंगे कि अब इसको हम दूसरे प्लेट में टांसरे कर लेतें हैं है क्योंकि हमारे जो यह कि आलू कि मसाले हों भिल्कूल अच्छी तरह से तयार है अभी दर हम मुंफुली के दाने चुड़ा लेते हैं इसका छिलका अच्छे से उतर जाएगा क्योंकि मारी मुमफली है खंडे हो चुके हैं फिर मिक्सिजार में हम मुमफली दो हरी मेर्च और धनिया पत्ता चार-पांच लाशुन की कली है थोड़ा सन्नमक थोड़ा आमचूर पावडर डाल करके अफिस में थोड़ा साम पानी आड़ करेंगे और इसको पीच लेते हैं तो यहां पर हमारी मुमफली की चट्नी है वह अच्छी तरह से तयार है अब इसको हम निकाल लेते हैं कि इधर आटे को हम एक बार फिर मसल के उसके चोटे चोटे बावल बना लेंगे अब इनको अच्छे से हम पटोरी की तरह बनाएंगे आटे को अब इसी में हम अपने जो आलू की मसाले बनाए हैं इसी में हम डाल करके अच्छे से बंद कर देंगे कचोड़ी के अंदर इसको अच्छी तरह से दाब दाब के आप भरेंगे तो यह फूटेंगे नहीं बिल्गिल धीरे धीरे हाथ से इसको बेलना नहीं है बस ऐसे ही हम दाब देंगे यह हमारी एक कचोड़ी बनके तयार है ऐसे हम सभी कचोड़ी को बना लेंगे अच्छे से भर भर के अच्छे से दाब दाब के भरना पड़ता है आलवों को नहीं तो यह फड़ जाते हैं और में अब इदर हम कड़ाई को फिर चड़ा देंगे वह स्वान कर देंगे और फिर देखिए यहां पर हमारा तेल गर्म हो चुका है अब इसमें हम अपनी कचोड़ियों को एक साथ दो टीन डाल देंगे और इनको मेडियम फिलेम पर हम पकाएंगे ताकि हमारी जो कचोड़िया हों खसता होंगी हमारी एक तरब से कचोड़िया जो है हो गई है इसको हम पलट देते हैं मेडियम फिलेम कर देते हैं हम देखिए हमारी लाल लाल कचोड़िया बन करके तैयार है इसको हम निकाल लेते हैं ऐसे हम सभी कचोड़ियों को तल लेंगे एक साथ हमने सभी कचोड़ियों को बना लिया था अब फ्राइ कर देते हैं अब इनको भी हम निकाल लेंगे क्योंकि हमारी पचोड़ियों दोनों तरब से पप चुकी है इनको निकाल लेते हैं इस समय बारिस का मौसम है वैसे भी कचोड़ियों पकोड़ियों बहुत अच्छी लगती है तो आप लोग प्लीज ट्राइ करिए यहां पर देखिए हमारी जो चटनी है और कचोड़ियों बन करके तयार है देखिए कितना खस्ता कचोड़ि बनी है तो आप लोग भी एक ब पिरसिए कितना खस्ता कर दो आप लोग नहीं है और कचोड़ियों बनी है तो आप लोग विह दो जो डो आप लोगती है धिगicks throwback कोड़ियों दिखरम्स पालते है दो आप लोगतं बनी पिर फिमें पकोड़ियों थम कोड़ियों है времड़ियों है आप इखिए तो च